हेलो पोकेमॉन फैंस तो कैसे हो आप लोग? आज तो आप लोग बढ़िया हो गए, बढ़िया रहना। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप टेन ऐसे पोकेमॉन्स जो कि हमें हमें बहुत पहले दिखा दिए थे, बट उनके पास तब उनके पास कोई भी एवोल्यूशन या प्री एवोल्यूशन नहीं था। बट आगे चल के उनका प्री एवोल्यूशन और एवोल्यूशन मिला, मतलब कि नेक्स्ट जनरेशन के अंदर उनको एवोल्यूशन और प्री एवोल्यूशन मिले। तो मैं आपको इस वीडियो में ऐसे ही कुछ टॉप टेन पोकेमॉन्स बताने वाला हूँ जो कि हमें पहले दिखाए गए थे, तब इनके पास कोई भी एवोल्यूशन या फिर प्री एवोल्यूशन नहीं था, बट हमें नेक्स्ट जनरेशन के अंदर इनके प्री एवोल्यूशन और एवोल्यूशन दिखाए गए। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चलिए हमारी वीडियो शुरू करते हैं। हमारे फर्स्ट नंबर पर प्लेस बनाती है जेंसी। जेंसी को तो मेरे हिसाब से सारे लोग जानते होंगे, एकदम नॉर्मल टाइप पोकेमॉन है। ये नर्स के साथ रहती है, मतलब कि नर्स जॉय के साथ। आपको जेंसी हमेशा नर्स जॉय के साथ आपको मिलेगी। आपने अगर पोकेमॉन देखा है तो आपको पता होगा। और इसका हमें एवोल्यूशन तो नहीं, प्री एवोल्यूशन देखने को मिला था जो कि जेन फोर में, मतलब कि सिनो रीजन के अंदर जेंसी को प्री एवोल्यूशन मिला था जो कि था हैप्पी नी। रियली में एक काफी स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन है जो कि हमें ब्रॉक के साथ देखने को मिली थी। ब्रॉक का पोकेमॉन आप इसको बोल सकते हैं। हैप्पी नी एकदम प्योर नॉर्मल टाइप पोकेमॉन है जो कि आप सब लोगों को पता ही होगा। अब हमारा नेक्स्ट पोकेमॉन होने वाला है मिस्टर माइंड। मिस्टर माइंड को तो मेरे हिसाब से सारे लोग जानते ही होंगे क्योंकि ये एस के मॉम के पास हमेशा रहता है। जब हमें ये स्टार्टिंग में दिखाया गया था कैंटो रीजन के पास, तब इसके पास ना ही कोई प्री एवोल्यूशन और एवोल्यूशन नहीं था, बट पोकेमॉन कंपनी ने सोचा इसको एक प्री एवोल्यूशन देना चाहिए। फिर पोकेमॉन कंपनी ने इसको प्री एवोल्यूशन दिया जो कि था माई जूनियर। माई जूनियर भी काफी अच्छा पोकेमॉन है, काफी ज्यादा फैन फॉलोअर पोकेमॉन है और हमें देखने को मिला था जेम्स के पास, आप सब लोगों को पता होगा। अब हमारा नेक्स्ट पोकेमॉन होने वाला है वाले पोकेमॉन को आप 90% जानते होंगे क्योंकि अगर आपने पोकेमॉन देखा है तो आपको जानते होंगे। इसका नाम है बाबा फैट। बाबा फैट को मेरे हिसाब से आप 100% जानते होंगे। बाबा फैट का भी पहले जब इंक्लूड कराया था कैंटो रीजन के अंदर, जब इसके पास कोई भी एवोल्यूशन या फिर प्री एवोल्यूशन नहीं था, बट आगे चल के इसको भी पोकेमॉन कंपनी ने सोचा इसको भी एक प्री एवोल्यूशन देना चाहिए जो कि था वाई नॉट. वाई नॉट को भी मेरे हिसाब से आप लोग सब जानते होंगे क्योंकि हमें एक बार एपिसोड में दिखाया गया था। काफ़ी अच्छा पोकेमॉन है वाई नॉट, आप सब लोग को पता होगा। हमारा नेक्स्ट पोकेमॉन है सूडोवुडो। सूडोवुडो को मेरे हिसाब से आप सब लोग जानते होंगे, ये भी काफ़ी अच्छा पोकेमॉन है। ये रॉक टाइप है, प्योर रॉक टाइप पोकेमॉन है। इसके पास भी पहले कोई भी एवोल्यूशन नहीं था जब ये हमें दिखाया गया था, कैंटो रीजन के अंदर ही हमें ये दिखाया गया था, बट इसको आगे चल के एक प्री एवोल्यूशन मिला बाकी के तरह। कौन सी हमें फर्स्ट टाइम देखने को मिला था जेन फोर में, मतलब कि सिनो रीजन के अंदर, सबके जैसा ही इसका भी बिल्कुल सेम टू सेम था, जो कि इसको भी प्री एवोल्यूशन मिला था। हमारा नेक्स्ट पोकेमॉन होने वाला है फिफ्थ नंबर का पोकेमॉन जो कि है साइथर। साइथर को भी मेरे हिसाब से आप 100% जानते होंगे। साइथर काफ़ी अच्छा पोकेमॉन है यार, एक कैंटो रीजन से है। जब साइथर हमें दिखाया गया था जब इसके पास कोई भी प्री एवोल्यूशन या एवोल्यूशन नहीं था, बट आगे चल के इसको जोटो रीजन के अंदर एक एवोल्यूशन मिला जो कि था सीजोर। सीजोर को भी मेरे हिसाब से आप हंड्रेड परसेंट जानते होंगे, ये काफ़ी अच्छा पोकेमोन है और इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है। और हमें फर्स्ट टाइम जोटो रीजन के अंदर ही देखने को मिल गया था, आप सब लोग को पता होगा। अब हमारा नेक्स्ट पोकेमोन होने वाला है सिक्स पे एक ऐसा पोकेमोन आता है, उसको आप हंड्रेड परसेंट जानते होगे, मैं अपना यकीन से कह सकता हूँ। अगर आपने थोड़ा बहुत भी पोकेमोन देखा है तो भी आप उसको जानते होगे। उसका नाम है पिकाचू। पिकाचू के बारे में मैं आपको क्या बताऊँ, आप सब लोग जानते ही होगे, मुझसे अच्छे से जानते होगे, तो भी मैं आपको बता देता हूँ। पिकाचू रियली में काफ़ी अच्छा पोकेमोन है, जो कि ऐश का पोकेमोन है, आप सब लोगों को पता होगा। और इसके पास जब ये दिखाया गया था तब इसके पास एक एवोल्यूशन था और कोई भी प्री एवोल्यूशन नहीं था। बट आगे चल के जोटो रीजन के अंदर इसको एक प्री एवोल्यूशन मिला था जो कि था पिंचू, आप सब लोग जानते होंगे। ये फर्स्ट स्टेट है आपको पिकाचू का, आपको पता ही है। अब इसके बाद पिकाचू थर्ड स्टेट का पोकेमोन हो गया जो कि पिंचू, पिकाचू और रायचू, आप सब लोगों को पता होगा। हमारा नेक्स्ट पोकेमोन होने वाला है जूबैट। जूबैट को भी मेरे हिसाब से आप सब लोग जानते होंगे, जो कि ब्रॉक के पास था। ब्रॉक का काफ़ी अच्छा पोकेमोन था और जब ये हमें दिखाया गया था जब ये सिर्फ टू स्टेट पोकेमोन था जो कि कैंटो रीजन के अंदर, जो कि था जूबैट और गोलबैट, आप सब लोगों को पता होगा। फिर हमें इसके जोटो रीजन के अंदर एक कार एवोल्यूशन देखने को मिला था जो कि क्रोबैट, आप सब लोगों को पता होगा। क्रोबैट काफी अच्छा पोकेमोन है। हमारे टॉप एट पे आता है दो पोकेमोन जो कि आप सब लोग जानते होंगे, हिटमोनचैन और हिटमोनली। ये पहले तो सिर्फ एक ही स्टेट के पोकेमोन थे, इनके पास कोई भी प्री एवोल्यूशन या एवोल्यूशन नहीं था। बट आगे चल के इसको एक प्री एवोल्यूशन मिला जो कि आप सब लोग जानते होंगे, उसका नाम है टायरो। टायरो को आप सब लोग जानते होंगे, ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पोकेमोन है। Tyro pure fighting type Pokemon है और एक किसी में भी इवॉल्व हो सकता है, जो कि था हिटमोनचैन और हिटमोनली। आप लोग कमेंट के अंदर बताना आपको सबसे अच्छा पोकेमोन कौन सा लगा। अब हमारा नाइन्थ नंबर का पोकेमोन होने वाला है तो है मैरिल। मैरिल को भी मेरे हिसाब से आप सब लोग जानते होंगे, एकदम प्योर वाटर टाइप पोकेमोन है मैरिल और एक काफी अच्छा पोकेमोन है। फर्स्ट टाइम हमें दिखाया गया था कैंटो रीजन के पास, तब इसके पास सिर्फ एक एवोल्यूशन था। बट हमें आगे चल के इसका होयन रीजन के अंदर इसका एक प्री एवोल्यूशन मिला था जो अजूलिया। सॉरी अगर मैं इसका गलत नाउन प्रोनाउंस कर रहा हूँ, तो ये हमें देखने को मिला था होयन रीजन के अंदर जो कि मिस्टी के पास था। काफी अच्छा पोकेमोन था। अब हमारा लास्ट लास्ट पोकेमोन होने वाला है स्विनअप। स्विनअप पहले से ही दो स्टेट पोकेमोन था, बट इसको एक और स्टेट मिला था सिनो के अंदर जो कि था माइलोस्वाइन। मेरे हिसाब से इसको सारे लोग जानते होंगे। ये डॉन का पोकेमोन है और एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोकेमोन है। तो आज के लिए इतना सही।